नमस्कार दोस्तों, फ्रेंड्स यूपी पुलिस का एग्ज़ाम हो चुका है जो कि 27 और 28 जनवरी को संपन्न हुआ। दोस्तों देखिए, अब कट ऑफ की बारी है, तो ये कट ऑफ जो अभी आपको सामने शो हो रही है वो दोस्तों कट ऑफ है जो पिछली बार की कट ऑफ थी। पिछली बार जो वैकेंसी निकली थी समथिंग इकतालीस बयालीस हज़ार की, उसकी कट ऑफ दोस्तों ये, तो उसके आधार पर और इस आधार का जो पेपर आया था उसको देखकर मैंने कट ऑफ निकाला हुआ है। आप लोग देखिए, अगर इस रेंज में अगर आप लोग हो तो आप दौड़ की तैयारी करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। उसके बावजूद दोस्तों देखिए कुछ बातें हैं जिनको ध्यान में रखकर मैंने ये कट ऑफ तैयार किया है। पिछली बार दोस्तों जो वैकेंसी थी वो थी इकतालीस से बयालीस हज़ार के बीच में, ठीक है। जर्नल की मैं बात करूं तो पहली जो कट ऑफ निकल के आई थी वो दोस्तों 225 थी, ओबीसी की 216 थी, एससी की 187 और एसटी की 153, जो कि इस कट ऑफ के अंतर्गत काफ़ी स्टूडेंट दौड़ से बाहर हुए, कुछ स्टूडेंट नहीं पहुंच पाए, तो उनके बाद उनको उतने स्टूडेंट नहीं मिले जिनको उनको चाहिए था, ठीक है। उसके बाद उन्होंने कट ऑफ को डाउन किया। कितना डाउन किया देखिए, जनरल का 10 डाउन किया था, ओबीसी का 12, एससी का 15 और एसटी का 18। तो घटकर कट ऑफ दोस्तों ये निकल के आई थी, ठीक है। और पिछली बार का अगर मैं पेपर का लेवल देखूं, चलिए मैं यहाँ पर गर्ल्स की भी दोस्तों देखिए 199 थी, फिर 181 हुई थी, 18 कम हुई थी यहाँ से, ठीक है। पोस्ट इकतालीस हज़ार के आसपास थी और पेपर का लेवल दोस्तों था इजी टू मॉडरेट, ठीक है। नहीं ज़्यादा आपका इजी था, नहीं ज़्यादा आपका टफ था, मतलब इजी टू मॉडरेट था पेपर। अब जो नई बढ़ती है, अक्टूबर वाली जो बढ़ती है, जो एग्जाम सत्ताईस अट्ठाईस तारीख को हुआ है, उसकी अगर मैं बात करूं तो देखिए पोस्ट दोस्तों कितनी है। पोस्ट है आपकी उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ, मीन्स सात आठ हज़ार पोस्ट पिछली बार से ज़्यादा। जब पोस्ट ज़्यादा होती हैं तो कट ऑफ अपने आप वहाँ पर डाउन हो जाता है। दूसरी चीज़, पिछली बार के स्टूडेंट ज़्यादा अप्लाई हुए थे, इस बार थोड़े कम हुए हैं, ठीक है। और पेपर का लेवल अगर देखा जाए दोस्तों तो पेपर का लेवल पहले से थोड़ा हम कह सकते हैं कि मॉडरेट है, पहले से थोड़ा कठिन था, ज़्यादा कठिन नहीं कह सकता बट कठिन था। लेकिन यहाँ पर दो फैक्टर निकल के आ रहे हैं, क्या कि वैकेंसी ज़्यादा है और स्टूडेंट कम है, पेपर का लेवल ज़्यादा है, कट ऑफ अपने आप डाउन होगा, 101% डाउन होगा। आप इस बात को नोट करके रखिएगा, ठीक है। चलिए, जो मैंने कट ऑफ तैयार किया है दोस्तों, मैं आपके सामने ये कट ऑफ रहा है। जर्नल का 205 से 210 अपने आप कम होगा और होना भी चाहिए। पेपर का लेवल अगर आप रीजनिंग देखेंगे तो कुछ स्टूडेंट के ऐसे क्वेश्चन थे कि देखकर होश उड़ गए होंगे, क्योंकि वो क्वेश्चन उनको नहीं आए होंगे, ठीक है। पेपर का लेवल कह सकते हैं कठिन था, रीजनिंग का मैं बोलता हूँ बहुत कठिन था, ठीक है, क्योंकि जो सिंपल क्वेश्चन भी उनमें भी दिमाग लगाना पड़ रहा था। आप लोग माने या ना माने, जो पेपर दे के आए हैं वो अच्छी तरह से जानते होंगे। ओबीसी का 200 से 205 के बीच में, एससी का 180 से 185 के बीच में, एस टी का 145 से 50 के बीच में। ये कम होके जब दूसरी लिस्ट निकलेगी, और आप ये मानिए 101% दूसरी लिस्ट भी निकलेगी, मेरे हिसाब से तो तीसरी भी निकलनी चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट नहीं मिल पाएंगे, वैकेंसी ज़्यादा है पिछली बार की अपेक्षा, स्टूडेंट थोड़े कम हैं पिछली बार की अपेक्षा मैं बात कर रहा हूँ। कट ऑफ इससे ज़्यादा नहीं जाने वाला, आप इस बात को नोट करके रखिए, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, ठीक है। अगर आप इस रेंज में हैं तो आप तैयारी में लगे रहिए, क्योंकि आपको तैयारी तो करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी आपका जेल वार्डन और फायरमैन की भी वैकेंसी है, तो दौड़ तो आपको लगानी पड़ेगी। इस रेंज में है तो आप शुरू कर दीजिए, इससे ज़्यादा है तो अच्छी बात है, ठीक है। चलिए गर्ल्स का देखते हैं 190, ठीक है, और जो कम होकर दूसरा निकलेगा तो 170, ठीक है। <clears throat> तो ये कट ऑफ आप मान के चलिएगा, क्योंकि देखिए नॉर्मलाइजेशन भी इसमें होगा, अवश्य होगा। आप लोगों ने गलत कितने किए ये भी मायने रखता है, सही और गलत का परसेंटेज निकाल के अपने पास रखिएगा जब आंसर की आएगी तब, ठीक है ना। और बहुत अच्छी बात यह है कि पेपर में कोई धांधली नहीं हुई है, कोई लीक नहीं हुआ है, ये बहुत अच्छी बात है। पहली बार ऐसा हो रहा है यूपी में, ठीक है। पेपर अच्छे से संपन्न हुआ, हालांकि कुछ सॉल्वर गैंग पकड़े गए, वो तो होना ही होना है, पकड़े तो जाएंगे क्योंकि कोई मानने वाला नहीं है, पकड़े जाएंगे, लेकिन पेपर लीक नहीं हुआ, ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। पेपर अच्छी तरह से संपन्न हुआ है, कोई धांधली नहीं हुई इसमें। बस आप लोग कट ऑफ का वेट कीजिए, रिजल्ट का वेट कीजिए, आंसर की का वेट कीजिए, ठीक है। All the best.